एक overlapping concept है बच्चे दूसरा energy concentration, focus करना, clear, maximum coverage करने की कोशिश करेंगे, ताकि कल हम ना, कम सक 40 मिन तक आप से, बात कर पाएं, questions पे, बुकलेट के question कर रहे हो, आपको study material है, चलो, head to head coaxial है, साइड to side co lateral है, SS overlapping तो sigma bond बनेगा, SP, जहां भी S involved है, क्योंकि side नहीं है, उस में कल मैंने आपको बताया था, S के अंदर कोई side ही नहीं है, जब S के अंदर कोई side ही नहीं, जब S के अंदर कोई side ही नहीं, it always form sigma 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 bond, ठीक है जी, तो पहला molecule मैंने VBT के basis पे आपको hydrogen समझाया, मैंने का जी, एक तीन वर्ड्स की लाइन याद रख लो, बस तीन वर्ड्स की लाइन, क्या, sharing of unpaired electrons, जिसके दिमाग में sharing of unpaired electrons है, वो VBT का किंग है, बस, बात खतम, जिसके दिमाग में sharing of unpaired electrons है, वो VBT का किंग है, इतनी सी बात समझनी है, तो आपने head-to-head overlapping करवा दी, ss की, तो कौन बन गया, hydrogen, यह आपके सामने पड़ा हुआ है, यहाँ s जब भी involved होएगा, मैंने कल भी बताया, आज मैं दो बार बता चुका रहा हूँ, जब भी भी s involved होएगा, that always form sigma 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 bond, कोई शक, कुछ, एक दो बच्चे नई भी लग रहे हैं, आज ने, नई वाले सो रखें क्या, चलो, अब सोने वालोग तो मैं कैसे जगा हूँ, मेरी सामने यो तो मैं जगा दूँ, हंजी, अगला है, sp overlapping, जहान से सुनना बच्चे, एक s involved होएगा, दूसरा p involved होएगा, what is a fundamental of ebt, sharing of unpaid electrons, तो भाई, hydrogen के पास एक है, fluorine के पास भी एक है, chlorine के पास भी एक है, bromine के पास भी एक है, iodine के पास भी एक है, तो 1s, 1p, लिगनी तो पंगा हो गया, ये तो head or sideways आगे, no overlapping, head or sideways आगे, no overlapping, आपके पास, यूँ समझों ना बच्चे, कि माल लो ये आपका side है, और ये head है, ये overlapping के chance तो है नी ना, फिर एक ऐसे है, ये भी side or head है, लेकिन जब head to head आएगा, it has a maximum chance of the overlapping, तो पहला chance मैंने लिया, no, दूसरा chance मैंने लिया, no, तीसरा chance मैं head to head का chance ले रहा हूँ, inter nuclear axis पे, अब बच्चा कहा दा सर, inter nuclear axis कोन, जो bond बना दे, inter nuclear axis कोन जो bond बना दे, और जब भी inter nuclear axis आएगा, that always head, that always form sigma, तो ये आपकी चोईस है, ये आपकी चोईस है, आप किसी x को भी, आप किसी y को भी, आप किसी z को भी, किसी को भी inter nuclear axis बोल सकते हो, Px, Py, Pz, आप किसी को भी inter nuclear axis बोल सकते हो, हाँ, इतना ध्यान रखो, जब Px inter nuclear axis हुआ, तो इस ने sigma बनाया, और बाकी y, z नहीं क्या बनाया बच्चे, पाई बोंड, और अगर Py inter nuclear axis हुआ, तो उस नहीं क्या बनाया, सिग्मा और Py, Pz नहीं क्या बनाया, पाई पूंड, सरी, Px, Pz ने, Px, Pz ने, सिग्मा, और सिमिलरली, अगर कहीं भी, Pz inter nuclear axis हुआ, तो Px और Py नहीं क्या बनाया, पाई पूंड, यह पाई लिखना था, क्या इस पेज को वापिस आपके दिमाग में डालू मैं, स्स ओरलापिंग, वन जोथ स्वर्बापिंग अर्बडली आपके, बनाया इस एस इस प्रॉर्लापिंग, स्वरलापिंग, वन नए नए प्री नहीं प्री नहीं, फूर इस ऑंपल्स एर, हf, हc, हb, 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 इन कास ओ, in कास ओ, हb, 1S2P in case of HCL 1S3P in case of HBR 1S4P in case of HI 1S5P overlapping takes place कोई भी objection हो full freedom में आपको बात करने ही कि मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ क्योंकि मुँँ आप ही को खोड़ना पड़ेगा मैं तो कह सकता हूँ आपसे कि बचे बात कर लो clear तो अगर मैं 1S और इसमें हमेशा याद रखना फ्रेंडशिप बराबर वालों में अच्छी होई कि दो छोटे-छोटे साइज होएंगे फ्रेंडशिप बढ़िया होने वाली है तो HF का बॉन्ड HF का बॉन्ड स्ट्रेंथ सबसे जादा है HCL की थोड़ी कमजोर है HBR की और कमजोर है इसी चीज़ को organic chemistry में carry forward कर लेंगे हम लोग इसी चीज़ को organic chemistry में carry forward कर लेंगे तो HF का बॉन्ड तोड़ना difficult HCL का थोड़ा easy HBR का और easy सोचो न बच्चे एसी overlapping एक विचरा बच्चास है दूसरा इतना बड़ा आई है तो सोचो इस बॉन्ड को तोड़ना super easy है तो इस page पे जितनी भी बातें लिखी थी most possible हो सकती थी सारी आपके दिमाग में डालने की मैंने कोशिश की है अगर आप कहो तो मैं आगे बढ़ूँ लो जी अब मेरे पास head to head fluorine, chlorine, bromine, iodine, sigma PP का PP की दो type की overlapping हो सकती है PP की दो type की overlapping हो सकती है ऐसे ऐसे करके और एक इस तरीके से head to head, co-axial दूसरी side to side collateral तो पहला molecule मैंने F2, CL2, BR2, I2 सीखा मुझे पता है fluorine, fluorine में एक-एक unpaired है फिर मेरा एक simple सा trick है वो trick आपके पास भी है VBT का 3 words में जबाब दो VBT का 3 words में जबाब दो तो आपका जबाब पती क्या होएगा VBT का 3 words में जबाब आपका होएगा sharing of unpaired sharing of unpaired लेकिन फिर वही पंगा हो गया कि अगर दो इस तरीके से पास आए तो सिधह भाई बना और पाई बन कैसा बन है वीक बच्चे, ओवरलैपिंग एक तो एक ही जगाई कठी होगई, दो नूकलेस के बीच में एक ओवरलैपिंग दो जगापर है नूकलेस के उपर नीचे तो पहली बार में कभी भी वीक बोंड नहीं बनता है पहली बार में कभी भी वीक बोंड नहीं बनता है तो फ्लोरीन इस ट्राइप से ओवरलैपिंग पहली बार में नहीं करेगा नहीं करेगा ब्रोमीन तो पहला बॉंड जो बनेगा, that always sigma, clear ना, that always sigma, तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन आइडिन में head-to-head overlapping होकर sigma बॉंड बन रखें, अच्छा, कोई मुझे idea देगा, फ्लोरीन में 2P2P, क्लोरीन में क्या overlapping होईगी, 2P2P, 3P3P, 4P4P, 5P5P, क्लोरीन में, 3P3P, और ब्रोमीन में, और आयोडीन में, clear ना, on the behalf of orbitals, सबसे अच्छा strength वाला bond किसको होना चीए, bond length किसकी कम होनी चीए, होनी चीए, बोल रहा हूँ, है नीवोनी कर रहा, होनी चीए ना, लेकिन उसके lone pair ने पंगा डाल दिया, कल भी बताया था आपको, clear, वो आगे भी बताऊँगा, चलो जी, अब मेरे पास है sidewise overlapping, 2 molecule है, पहला O2, दूसरा N2, फिर वही कहानी जिसको आप कम सकम 20 बार सुन चुके हो, sharing of unpaired, दोनों oxygen के पास 2 unpaired है, नाइट्रोजन के पास 3 unpaired है, आउटरमोश शेल में, आउटरमोश शेल इसको बोलते हो, आउटरमोश शेल इसको बोलते हो, आउटरमोश शेल मतलब maximum principal quantum number, तो head to head पहला bond बन गया, और sidewise दूसरा bond बन गया, इसमें head to head पहला bond, sidewise दो bond बन गया, sidewise, अब आपकी चोईस है, इंटरनुकलियर एक्सिस आप कोन सा लेकर चलते हो, अब आपकी चोईस है, इंटरनुकलियर एक्सिस आप कोन सा लेकर चलते हो, अगर इंटरनुकलियर एक्सिस आप कोन सा लेकर चलते हो, सिगमा बोंड की स्ट्रेंथ जादा है, पाई की कम है, सिगमा के अराउंड, फ्री रोटेशन्स पोसीबल है, चैप्टर का नाम आइसोमेरीज्म, और पाई के अराउंड फ्री रोटेशन्स पोसीबल नहीं है, अगर आब इस बात को सीखना चाहते हो, तो चेक करो, यह सिंग में पैडल घूमता रहता है, सिंगल एक्सिस पे फ्री रोटेशन्स, लेकिन अगर मैं दो पैल ले लूँ, तो एक एक्सिस पे दूसरा एक्सिस आने से इसकी रोटेशन्स फ्री ली क्या होगे, बंद होगे, तो सिंगल बोंड पे क्या होएंगे, रोटेशनल आइसोमर्स, ग्यार्वी क्लास का यह आईसोमरिजम का रोटेशनल आईसोमरिजम चैप्टर एक यहां फ्री रोटेशन पोसिबल है जबकि डबल बॉंड पे फ्री रोटेशन बंद हो गए वहां पते क्या बनेगा? अब स्मार्टो जमेट्रिकल आईसोमरिजम जिसको फ्रोजन रोटेशन भी बोलते है तो सिंगल बॉंड पे क्या हो रहे है? फ्री रोटेशन पाई बॉंड पे क्या हो रहे है? फ्री रोटेशन बंद हो गए क्लियर ना? तो सिंगल बॉंड फ्री रोटेशन डबल बॉंड फ्रोजन रोटेशन तो इस बोर्ड पे और पिछले बोर्ड पे किसी को भी कोई मेर से बात कर नहीं हो Most Welcome इसमें कनक्लीजी बताऊं क्या-क्या सीख है SS Overlapping सीख ही है SP Overlapping सीख ही है PP के दो टाइप सीख है और पहला Molecule Hydrogen सीख है अगला HF, HCL, HBR, HI5 Molecule यह हो गए अगला PP सीख है फ्लोरिन, क्लोरिन, ब्रोमिनाइडिन 9 Molecule यह हो गए और पाइपाई साइडवाइज में O2 N2 सीख है 11 Molecule टोटल हो गए अगर किसी भी बच्चे को इन दो पेज पे कोई कन्फ्यूजन आ रहा हो मिर से बात करने की टोटल फ्रीडम है उसको और कंक्लूजीव आइडिया क्या SS सिगमा, SP सिगमा, PP, PP, Head to Head सिगमा, Sidewise पाई Which bond is more stronger, सिगमा पहला bond सिगमा फिर पाई बनता है कंक्लूजीव आइडिया यह ही इसके अंदर अब आरेंजी, Energy Consideration पे ध्यान से सुनना इस बात को भी, Confusion ओ, Immediately Discussion करना लोटो जी, Energy Consideration Energy Consideration दो टाइप के Forces working है, clear है एक Attraction Force, दूसा Repulsion Force दो टाइप के Forces responsible होईंगे जब भी कोई bond बनेगा दो टाइप के Forces responsible होईंगे जब भी bond बनेगा Attraction Force, Repulsion Force Attraction किसके बीच होईगा Electron, Nucleus, Nucleus, Electron Repulsion किसके बीच होईगा Electron, Electron, Nucleus, Nucleus इस पे Yes or No? चलो जी, अब थोड़ा सा बात को आगे बढ़ाते हैं जी अब हुआ क्या जब मैं दो एटम्स को इन फाइनल डिस्टेंस पे लेकर चल रहा हूँ मैंने ग्राब बनाना शुरू किया एक तरफ एनर्जी है दूसरी तरफ डिस्टेंस है मालो दो एटम्स इन फाइनल डिस्टेंस में मालो आप और मैं कल तक मैं आपको जानता नहीं था आप मुझे जानते नहीं थे तो हम इन फाइनल डिस्टेंस पे थे No interactions Neither attraction, no repulsion कुछ नहीं था हमारे बीच लेकिन जिन बच्चों को समझ में आना शुरू हुआ तो हमारे बीच में bond बनना शुरू हुआ attraction dominant कर गया जिन बच्चों को समझ में 100% efficiency तो engine की भी नहीं होती भई टीचर की कहां से आएगी बिचारे की clear तो दो nuclear दो atoms पास में आना शुरू हुए तो अगर उन में मैं और आप पास में आना शुरू हुए attraction जाद हुआ bond बनना शुरू हुआ मैं आपको समझने लगा आप मुझे समझने लगे एक critical distance यह bond बन गया और जिनको समझ नहीं आया उनको repulsion लगा तो bond बनना बंद हो गया तो अब exact chemistry की language में सीख ले when two atoms are at the infinite distance no interactions when they become close to each other और close आने की एक condition है बच्चे मैं VBT बढ़ा रहा हूँ आप बता सकते हो close आने की क्या condition है दो atoms के close आने की क्या condition है तीन words का answer है बस बात का term sharing of unpaid electrons इसलिए helium helium pass ही नहीं आते है repulsion dominant करता है new union pass ही नहीं आते है repulsion dominant करता है लेकिन H H F F C L C L B R B R I I H B R H C L इस सब pass आएंगे क्योंकि इनके पास कौन पड़ाव है unpaid electron यह VBT और है attraction dominant किया जहां attraction is equals to repulsion वहां bond बन गया तो यह वाली जो distance है इसको bond length बोलते हो और यह जो depth है down type यह इसकी bond energy है जितना यह dip होएगा उतनी energy ज्यादा release हमारा कल का दिन और आज का दिन जितनी ज्यादा energy release होएगी उतना stability बातखत है clear और यह condition जो मैं इसको highlight कर रहा हूँ न impossible condition है यह कभी नहीं आ सकती यह तब आएगी जब जब्रदस्ती आटम को और पास लाओगे वह possible linear लाना पड़ेगा ना आएगा थोड़ी कोई तो repulsion लगने लगेंगे उसके बीच में पिर मैंने बच्चों से question पूछा यह side में देख रहे हो right hand side में question पड़ा हूँ है एक में 400 kilojoule energy निकली तो बच्चों ने मुझे का sir पहला वाला ज्यादा stable है is it second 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 वाला ज्यादा stable क्यों शीवम release होरी है release होरी है है नहीं बोलना है से तुमारे जैएंगे हम release हो रही है ऐसे तो unstable हो या ज्यादा release हो पुतर पुतर अब सुनो बच्चे मैं अब helium की बात कर रहात है VBT की आत्मा जो है वो तीन वर्स में बसती है बस sharing of unpaired, sharing of unpaired, sharing of unpaired तो मैं helium को पास लाने की कोशिश कर रहा हूँ, पता आपको भी यह पास नहीं आएंगे पता आपको भी यह पास नहीं आएंगे, उसने का कोई evidence दे सकते हूँ, मिनका evidence सीखना है ना बढ़िया वाला तो M.O.T में चलते हैं, M.O.T में इसका bond lottery 0 है लेकिन VBT में भी सीखना है तो उसमें भी तरीक है, मिरसाथ क्रिकना पढ़ेगा आपको बस तसरली से, सुनो नूकलियस, नूकलियस, इलेक्ट्रोन, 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 इलेक्ट्रोन में रिपल्शन नमबर 1, इलेक्ट्रोन, इलेक्ट्रोन में रिपल्शन नमबर 2, नूकलियस, नूकलियस में रिपल्शन नमबर 3, अब सुनो उल्टा, इस इलेक्ट्र जान कर जाएगा? ध्यान से देखना भई। रिपल्शन one, । रिपल्शन two, । रिपल्शी no क्लियर, और रिपल्शन two, तो चार रिपल्शन तो यही हो गएρ। और शेल्ट में 20 अहर्या तो पह अलगी तो 5 तो अब अब इस ऐसे तौकर पक शीन होगे? सुनो जी यह देखो नूकलिस का इलेक्टरोन से नूकलिस का इलेक्टरोन से दो नूकलिस का इलेक्टरोन से नूकलिस का इलेक्टरोन से कितने हो एचार वाविज बताओ इस नूकलिस का पडोसी से, फिर पडोसी से, इस नुकलेज का इस से इस से, टोटल रिपल्शन कितने होगा, एक चार, तो रिपल्शन पांच है, अट्रेक्शन चार है, तो रिपल्शन डोमिनेट करें, और जब रिपल्शन डोमिनेट करेंगे, तो आप भी समझदार हो, आप भी समझदार ह वीबीटी वला बंदा, क्लियर, यह डिस्टेंस है, यह एनरजी है, रिपल्शन डोमिनेंट कर रहे हैं, किस पर? अट्रेक्शन पर, तो जब भी इनको पास लाने की कोशिश करोगे, यह प्रोसेस बाइडिफॉल्टी कैसा हो जागा, एंडोथर्मीक, एंसे इटी का डेटा है यह वला, इसलिए हमें मजबूरी में पढ़ाना पड़ता है, और अब वीबीटी को कोशना शुरू करते हैं, बुराहिया करना शुरू करते हैं, वीबीटी न, एक चीज नहीं समझा पाया, मेगरिटी करेक्टर, और सब को पता होना चाहिए, O2, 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 P block element group number 16, S2, यह दोनों paramagnetic हैं, दोनों के पास दो UP पड़े में, लेकिन VBT के accordingly सारे shared हो गए, चाहो तो मेरे साथ आजो एक मिनिट के लिए, कहां दिखा हूँ जी आपको यह रहा, इसको highlight करता हूँ इस जगह पे, यह लो, यह O2 है हमारा, आपके सामने बिल्कुल exact screen यह लोगी है, यह दो अंपेर्ड, एक का एकसे sharing, दूसरे का दूसरे sharing, सारे क्या होगे पेर्ड, इस भीडियमेटिक अको यह जिए जितने बच्चे क्लासे हैं रामेटिक पारमेटिक को जानते हैं, पैरमेटिक is attracted by magnetic field and diamagnetic is repelled by magnetic field, ठीक है जी तो VBT के एकोडिंग लिए तो यह तो पंगा हो गया, तभी वीबीटी की हमने बुराई कर दी, कि यह मेगनेटी करेक्टर को एक्सप्लेइन नहीं कर पा रहा, आपके दिमाग में वीबीटी का एक कंक्लुजीव आइडिया सेट हो गया, चलो बड़ी हा बात है तो, लो जी इस चैप्टर का बैकबोन, हब्रिजेशन की बात करेंगे, ध्यान से सुनना और समझना, डाउट हो, इमिरेटली मिरे साथ आ जाना, और मिरे से बात कर लेना, पीछे का पेज तीन पेज थे, किसी को देखना हो, बात करनी हो, most welcome, चलो, मुझे लग रहा है, सबी लोग समझे ही नहीं है, वीबीटी, वीबीटी वापिस पढ़ा हो, चलो, पोलिंग ने डेफिनिशन दिया, और पोलिंग ने डेफिनिशन दिया, mixing of orbitals, जबकि वीबीटी में क्या था, mixing नहीं हो रही थी, सब अपना individual existence बना-बना के रखे वे थे, P orbital remains P, dumbbell, D orbitals remain double dumbbell, S orbital remains spherical, बट जब हम hybridization की बात करेंगे ने बिटा, तो इस जगा पे mixing हो जाएगी, खिचडी बन जाएगी, definition क्या, mixing of orbitals, which have nearly same energies and different shapes, और जैसे ही mixing होई, तो same energy, और same shape के, hybrid orbitals बन गए, वापिस बोलू इस बात को, what is the hybridization, आपने का जी, it is the mixing of, atomic orbitals, which have nearly same energies, but different shapes, after mixing, those are known as the hybrid orbitals, which have nearly same, exactly same energies, and exactly same shapes, अब एक बच्चा कहता सर, आपने definition तो दी दी, आप बुक पढ़ा रहे हो, आपने ये तो बताया है नहीं, hybridization की need क्या है, हम क्यों पढ़ रहे हैं, एक जब आप तो मिर पास पते हैं, क्या सलेबस में है, और दूसरा जब आप मिर पास बोड़ पे है, ध्यान से सुनो, भाई जब मुझे, मिथेन समझाने हैं, मुझे वोटर समझाने हैं, मुझे बी-एफ-3 समझाने हैं, मुझे बी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी-स-ी- बिटी, विदाउट मिक्सिंग, एकता प्रिया कहा जा रही हो बच्चे, किसको टांट रही हो, ओ एकता प्रिया, छोटा भाई आ गया तर क्या, हां जी, मिथेन मोलिक्यूल के अंदर, मुझे, विबीटी के एकोडिंगल एक्स्प्लेनेशन चाहिए, एक 109 डिगरी का एंगल, आप निगा ठीक है, कोशिच करो, तो सबसे पहले मैंने कारपन लिख्था, 1s2, 2s1, 2px1, 2py1, 2pz1, हम इन अनपेट लेक्ट्रोंस और 4, और विबीटी क्या बोलती है, शेरिंग ओफ अनपेर्ड, तो इन तीन के साथ आकर तो कौन, 1s1s1s सिग्मा बोंड बना गया, इन तीन के साथ आकर तो 1s1s1s सिग्मा बोंड बना गया, ये देखो भी एक्जेट, और एक बच गया, आपके पास कौन, ये सेंटर वाला एस, और एक हाइड्रोजनी से से सोवरलेपिंग कर गया, तो टोटल 4 सिग्मा बोंड बन गया, दूसरी बार बोल रहा हूं, मिधेन को मुझे वीबीटी से समझाना है, मैं फेल होंगा, पास होंगा, डिपेंड करता है कि अगर बोन एंगल 109 आगया, तो मैं पास हो जाओंगा, अगर 109 की जगा कुछ और आगया, तो मैं फेल हो जाओंगा, आप समझ पार हूंगा, मेरे को किसी बर्चे ने कहा, सर, हाइबडेशन आप पढ़ा क्यो रहे हो, हमें तो समझी नहीं रहा कि आप कुछ भी उठा उसने आप कोशिच तो करके देखो, क्या पता समझा दो, मैं ठीक है, मिथेन का प्रैक्टिकल बोन एंगल 109 डिग्री है, जब मैं वीबिटी से समझाना शुरू किया, तो तीन बोन एंगल तो 90 डिग्री के आगे बच्चे, अल्दपी, और्बिटल्स हार पर्पेंडिकु अब मैं किसी भी ऐसे मोलिक्यूल को आयन को, जिसकी अटोमिसिटी 2 से उपर है, उनको वीबिटी से नहीं सिखा सकता, टोटली फेल्ड, बोलो जी, जितने बच्चे क्लासें बैठें, एक नूर, शिवम, मुसकाहन, ये बातें क्या आपको रियली समझ में आ रही हैं, क्या लोजिक समझ में आया, कि मैं हाईडिशन के बेसिस पे, अगर चलना चाता हूं, तो उसकी वजह क्या है, और वीबिटी में दिक्कत क्या है, वीबिटी मुझे उन मोलिक्यूल को समझाने में कैपेबल नहीं है, जिनकी अटोमिसिटी 2 से उपर है, चलो जी, अब हमारा अग इंपेर का सम 2 स्प, 3 स्प 2, 4 स्प 3, 5 स्प 3, 6 स्प 3, D2, 7 स्प 3, D3, फिर मैंने बच्चों को एक्जम्पल दिये, यह इधिन का एक्जम्पल था, यहाँ दो कार्बन थे, इस पे 4 सिगम है, स्प 3, इस पे भी 4 सिगम है, स्प 3, फिर मैंने अगला मोलिक्यूल दिया, पहल वाले पे 2 सिगम है, बी वाले पे भी 2 सिगम है, सी वाले पे 3 सिगम है, डी वाले पे 3 सिगम है, 1, 2, 3, और ई वाले पे 4 सिगम है, 2 सिगम एस पी, 2 सिगम एस पी, 3 सिगम एस पी 2, क्लियर है, 3 सिगम एस पी 2, 4 सिगम एस पी 3, क्या किसी को सिगमा और पाई गिनने में भी कुछ बच्चो को थी उस बैच में जहां मैं बात कर रहा था जहांके नोट्स हैं क्लियर अभी दस बार पंदरा दिन पहले पढ़ा है था उनको तो यह को बुद्ध पुराने नहीं है 25 साल पुराने यह अभी के हैं 15 दिन पुराने क्लियर तो हुआ क्या स्कार्बन पे चार स सिग्मा जब भी सारे सिंगल बोंड हो को ओल सिंगल बोंड सा सिग्मा इ awakening सिंग्में ऑल गया सिग्मा और वनंपाई से आख्था किंह अबनंब्ना इनư ड की मंदे थे एक तवश्फे मख्चह फिर ह archivesalite Natella मिनार्थि इंटेट्रा साइनो मीथेन हामनी सिगमा पाई इंदा टेट्रा साइनो मीथेन एट सिगमा एट पाई रेशो इस वान इस वन ठीक है अच्छा इसमें बताना जरा हे महान जंता बता दो भई 11 बच के 30 मिनट हो गए और 40 मिनट की क्लास हमारे पास बच विए काफी कवरेज कर लोगे अगर आप चाहोगे तो क्या हो गया कि वह कहां चले गए इसमें तो बड़ा तेजते जान सर्देगे तुम लोग पूर आप हो गया न क्यों क्यों लिए अ इन दे को फिर क्यों चुड़ा में नेट प्रसला जो बंदे कर अगाउंग हो उन केप्टल ना मलेच लाँ केप्लम नट प्लस कर दो बच्चे आवाज आ रही है मेरी डिस्कनेक्ट हुआ था एक पर ना आंसर क्या भी इसका यार बता दो यार तुम अत्या चार कर रहे हो में रुपे 5 सिगमा 2 पाई इस इस इट कैसे बनाया इसको क्या आपने इसको ऐसे बनाया इसमें तो 6 पाई आ रहे है इसलिए जब मैंने इसको एक्सपेंड करके दी तो आपने इमेरीटली बात उठा ली लेकिन जब मैंने expand करके नहीं दिया तो अब आप को के इसको हम समझेंगे कैसे कुछ नीच दोनों cyanide अटा के hydrogen लगा दो दोनों cyanide अटा के hydrogen लगा दो तो इस C2H2 बन गया ना अब C2H2 बन लब इता ही ने C triple bond और फिर hydrogen अटा कर cyanide yellow G ताइम आपके पास chemical bonding को समझने का तीन दी नहीं है तो अब मुझे अगर आपको C2C and hold twice मिलता है चलो अब बताओ अब तो तुम एक बात में बात पकड़ लेती हो smart तो सारे के सारे अब बताओ एसे बने पुत्तर एसे बने एसे बने 9 sigma 9 pi एसे बने ये तो बताओ क्लियर ना टेट्रा साइनो इथाइलीन उपर था डाई साइनो एसिटलीन और उससे पहले था टेट्रा साइनो मिथेन क्लियर चलो अब आपके पास है second method how can we find the hybrid state तो इसमें मैंने बताया वी प्लस एम सी वी प्लस है माइनस सी प्लस है हर बात को मैंने open किया कि वी फॉर वेलेंस इलेक्ट्रों इंद आउट्रमों शैलों सेंट्रल एक्ट्रल कैसे बता चलता है मैंने का कोई रूल नहीं है अब सेंट्रल पता करने का कोई रूल नहीं है बस यह कि size बड़ा होना चीए यह की valency जादा होनी चीए यह की सिलिकन जर्मेनियं के नेक्ट्रोजन फोस्फोरस,दिआशनेиком एंटिमनीं और पूरे केboxing में आपको पांच म इंधन मौन बहलेंगे हेड्रोजन, फ्लोरीन, क्लोकिन, ब्रोमिनायडिन चैOULD d यह 5 ऐलिमेंट आपको मोन नोक्लिन बहलेंगी और C for kitanic charge है जैसे ammonium में plus 1 है और A for anonic charge है sulfate में minus 2 है जैसे अब आपको एक space दिया मैंने B plus M C plus A को यूज़ करने का आपको पूरा के पूरा एक मिनट दिया आवा है methane, BF3, SO2, SO3, ammonium, sulfate इनकी hybrid state आपको समझ में आ रही तो ठीक है नहीं तो मैं समझाऊंगा एक मिनट का space आपके पास 60 seconds और मुझे लगता है जितने बच्चे क्लासे बैठें सब अच्छे खासे ठीक ठाक समझतें आंसर देख लो टैली करके कि यह सारे आंसर सही है कि गलत है कुछ इसमें कुछ समझना आ है तो बात कर ले ना कि अच्छे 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 लिखा था लेके चलू आपको एन कोन है मेरे पास number of hybrid orbitals फोर्मल चार्ज तो पढ़ने का मिनी ही नहीं है फोर्मल चार्ज कुन साब सलिबस का पार्ट है यहां number of hybrid orbital निकालने बच्छे इस molecule का hybrid state है कोई रस्पोंस या मेरी तरह आप भी बैठी ही हो कुन सा वाला कि शारी कर लेते हैं ना सुनो यह मिधेन है इसके सेंट्रल पे कितने इलेक्ट्रोंस है फोटींद ग्रूप है चार मोनोवेलिंट इतने चार चार्ज इस पे कहीं है नहीं तो वह वाला पार्ट नेगलेक्ट हो गया पोर प्लस फोर एट बाइट टू तो एन की वेल्यू क्या आ गई फोर आ गई और जब भी एन की वेल्यू फोर आती है एन की वेल्यू फोर आती है तो hybrid state कैसी SP3 अब मैं नेक्स्ट मोलीक्यूल कर रहा हूँ BF3 हम इनी इलेक्ट्रोंस इन आउटरमोस शेल 3 हम इनी मोनोवेलिंट 3 डिवाइड़ बै 2, 6 बै 2, 3 जब भी एन का वेल्यू 3 आता है बच्चे hybrid state SP2 SO2, sulfur के आउटरमोस में 6 मोनोवेलिंट सिर्फ 5 ही में लेंगे FCLBRIH FCLBRIH clear तो मोनोवेलिंट इस पर है नहीं 6 by 2, 3 तो hybrid state कैसी आगे SP2 अब मैं एनायन करवा देता हूँ किटायन करवा देता हूँ नेक्रोंस में 5 नेक्रोंस फोस्फोर सार्षनी कंटिमिनी बिस्मत मोनोवेलिंट चार M का value फिर माइनस और ये चार्ज माइनस माइनस क्या हो गया 9 माइनस 1, 8 by 2 4 अब इसको देखो सल्फेट को सल्फर के आउटरमोस में 6 है मोनोवेलिंट एक भी नहीं चार्ज क्या है माइनस 2, माइनस माइनस 2 क्या हो गया माइनस 2 8 by 2, SP3 और भी यह है इसके बाद पेट भर के questions है यह देखो जिसको जो ठीक लग रहा है कम सकम 10-10 questions कर लो सारे के लोग धेरो questions है बोड पे सारे लोग यही list complete कर दो यह वली गोड़ भी गोड़ भी गोड़ भी गोड़ भी सिलेन शिलीकन फेमिली कारबन फेमिली का मेंबर है इसको देखके समझ में आ रहा है, 4 plus 4, 8 by 2, CLF3 समझ में आ या, 7 plus 3 by 2, XCF2 बताना कैसी किया, XCF2, very good, 8 plus 2 by 2, very good, XCF4 कैसी किया, very good, 8 plus 4 by 2, clear, तो यह आपके पास हो गया है, 6, SP3D2, अच्छा, इदर से XCF6-4, इसको बोलत है, जीनेट, XCNATE, जीनेट आयन, तुमारी NCRT का पार्ट है, XCF4-4, XCF6-4, इसको कैसे कि, 8 plus 4, बैटो, यह जो प्लस 4 किया, यह कुन सा किया है, बच्छे, वो चार्ज वोला है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है अच्छा, इधरा जाते हैं, तुरा सा, जिस पर बच्चे अठकते हैं, जनली, I3-, it is iodine-iodide complex, 7 plus 3, हाँ, 7 plus 3, iodine-central है, इसके प्रोस में देख लेना, जांके, इसके प्रोस में बना हुआ है, तो मैं जनली, मैं दो मान के चलता हूँ, बच्चे सारे सेम ही होते हैं, सबको सेम डाउट आता है, तो I3- में, I central है, तुम्हें पीबलोक एलिमेंट पढ़ा होगा ना, 12-20 क्लास वाला, 12 वाला, तो वहां उसने iodine-iodide complex के बारे में बात कर रखी है, iodine-iodide complex, तो iodine, iodine-central है, इसके आउटरमस में कितने एलेक्ट्रोन बच्चे, 7, 2 इसके माइनस वन का चार्ज एड हो गया, तो 10 by 2, 5, SP3D हो गया, तो iodine-iodide complex is linear, SP3D, बताऊंगा ये बाते भी भी हुएंगे आपसे, अब ही फिलाल तो hybrid state निकालने की बाती हो रही है, कि hybrid state निकलती कैसे है, अच्छा, आई-फाइ माइनस ओल करके देखना, आई-फाइ माइनस, आई-फाइ माइनस, हाँ, एक, 7 प्लस फाइब टो होगे, ठीक है, इस सभी बच्चे ठीक ठीक बोल रहे, आई-चा, आई-शेवन माइनस, हम, 7 प्लस 7 में कौन-कौन हुआ, 7 प्लस 6 प्लस 1 है ना, और आई-फाइ माइनस में 7 प्लस 4 प्लस 1 हुआ, और आई-फाइ माइनस में 7 प्लस 1 प्लस 1 हुआ, शुर, 7 प्लस 2 प्लस 1 है ना, नो-3 और नो-2 प्लस, नो-3 माइनस, सोल करके देखना, नो-3 माइनस, सिक्स बाइट टू ना एस्पी टू एनो टूबाइट प्लस एस्पी हो गया ठीक है चलो अब जितने भी मोलीक्यूल है एक बार आप चाहो तो इसका स्क्रीन शोट ले लो घर बैट कर सकते हो काफी तो कर लिया आपने और जो ओक्षियों के ते जिस पर बच्चे फस्ते हैं जर्नली वह सारे बच्च आपने मेरे से डिसक्षिन करी लिया क्लियर ना आप जब वह बुक्लेट करोगे ना बच्चे आपके बाद जो कॉश्चन बुक्लेट आई है उसमें इस टैप का एक कॉश्चन है उसमें पूछ रखा है नैट्रोजन की हाइब्रेड स्टेट क्लियर यह एच है हाँ लोन पर काउंट कर लेना और हाइड्रोजन और दो सिगमा बॉन्ड काउंट कर लेना ठीक है और उससे फिर इसकी हाइब्रेड स्टेट स्टी थ्री आ जाएगी नैट्रोजन पर तीन वेलेंसी तो स्टी थ्री होईगा आगे बढ़ू पहला टार्गेट आपका क्या था डेफिनिशन क्लियर फिर आपका टार्गेट क् आपके पास दूसरा कोई तरीका जो यूनिवर्सल को चोड़ कर फिर आपके पास यह 30-35 जहां जाब अच्छे फास सकते हैं आई 3-5- एक सी ओ 6-4 इन सब को यहां फोकस पे लिया है और एक स्ट्रक्चर यह वाला जहां बच्छे कई बार लोन पर भूल जाते हैं पेपर व तो इस ओक्षिजन को SP हाइब्रिड मत बोल कि आ जाना है हां जी बच्छे SP3 तो अगर यह सैटिस्फेक्शन है तो आगे बढ़ सकते हैं लो जी अब अगर किसी सेंट्रल पर लोन पर गिनने हो तो बड़ा आसान तरीका है वेलेंस इलेक्ट्रोन और वेलेंसी बच्छे ने अभी वैलेंसी कितनी दिगरी हो भचे है ठी कि वैलेंसि एलेक्ट्रोन माइनस वैलेंसी डिवाइडड़ बै टू लोन पर एक एस पहे हैं Webs expense electric of electron on the Central atom वेलेंस एलेक्ट्रोन माइनस वेलेंस डिवाइड़ बै टू अब देखो PCL3 फोस्फोरस के आउटरमोस में कितनी एलेक्ट्रोन है? पाँच वेलेंसी कितनी दिखरी है? थी PCL3 में तीन वेलेंसी है ने बच्छे 5 माइनस 3 बाइटू एक लोन पेर PCL5 के बार में सोचो फोस्फोरस के आउटरमोस में कितनी एलेक्ट्रोन है? 5 कितनी वेलेंसी हो रखी है? 5 माइनस 5 जीरो लोन पेर 0 SF4 सोचो अब SF4 अपने अब सोचो 6 माइनस 4 बाइ 2 अब ऐसी अगला सोचो XCO4 XCO4 XUF4 XCO4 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 जीरोन के आउटरमोस में कितनी एलेक्ट्रोन है? और ओक्सिन का डबल और फ्लोरीन का सिंगल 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 चाच 6 वोन टोटल हो गए क्लियर अगर आप सिंपली मेरे लिखने से चलते ना तो एक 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 एक्जम्पल करते हैं आगे बढ़ते हैं अब आपके आप 15-20-20 एक्जम्पल आ रहे हैं नीचे एक्सियो थ्री है एक्सियो थ्री यह वला एक्सियो थ्री जिरोन के आउटरमोस मेट है ओक्सिजन डबल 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 6 वैलेंसी घटा दी 2 बाई 2 वन हो गया इसको देखो एससो फोर को सलफर के आउटरमोस मेट है हाँ 6-6 तो लोन पेर 0 होगे बच्चे ठीक है तो किसी के सेंटरल पे लोन पेर निकालने हो तो बड़ा असान तरीक है उसके वैलेंस एलेक्टरोन में से उसकी जो एट परजेंट वैलेंसी ये मोलीक्यूल में वो सब्ट्रेक्ट कर दो कंडिशन्स पे चलते हैं मुश्किल से पांचार मिनट का गेम है सारा समझ जाओगे इसको ना सुनो भई फोकस रहना बच्चे वीएसी प्याइटी डन कर सकते हो टाइम अपडेट में आपको दे देता हूँ 11.47 हुए 13 और 10 23 मिनट्स मेरे पास अभी बाकी है सबसे पहली बात यह मिक्सिंग है विल्कुल है जी क्लियर किसकी और बिटल्स की किसकी नहीं है इलेक्ट्रों की तो इसमें एंपटी हाफ फिल्ड फुल्फिल्ड सौरे पार्टिसिपेट कर सकते हैं वापी सुन लो इट इस अ मिक्सिंग ओफ और बिटल्स सो कुशन आद फुल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिपेट फुल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फिल्फ उनका नाम हुझाएगा SPSP, अब 1S2P participate करें, 1S2P participate करें, तो 3 बनेंगे नहीं, तीन, उन्हों सब का नाम पती क्या होगा, SP2, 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 निया नाम हुझाएगा, जैसे दाल और चावल मिलाकर खिचडी बन जाती न मेंचे, वो हरकत हो जाएगी यहां पे, सब एक जैसे हो अगर चार पहले मिक्स हो रहे हैं, तो नहीं भी चार बनेंगे, अब इन चारों का नाम सेम है, ओलार, SP3, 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 अब आपी सुनो, मिक्सिंग ओर्बिटल्स की होएगी, इलेक्टरोंस की नहीं, सो हाफ फिल्ड, फुल फिल्ड, एम्पिटी, कन पार्टिसिपेट इन दर हाइपडिजेशन, और जितने मिक्स होएगे, उतनी बनेंगे, बड़ पहले थे प्योर ओर्बिटल, पहले थे प् इसा हो गया है, गुबबारी जैसा, बलून जैसा, लोब्ड, हाइपोथेटिकली, पोलिंग ने, हाइबिड ओर्बिटल को बलून जैसा दिखा है, जिसको लोब शेप बोलते हैं लोग, तो और ओर्बिटल के एनरजी, मिक्सिंग से पहले नियरली सेम थी, अब आफ्टर म किसको बुलते हैं, इसी हईब लोफ तो बत्चे ह booster मिठे नमोन में इनरफ लोब थी फेस रोइधस सेम गए, तो बच्छे को बता रहा हूं प्लीज अपने दिभाग में सबसाफ लोप सेट कर लो,工作 अवा फम कर दोंए अवा अश्तर्स अर्आ है, इसी लोब सेम लोबisen के इव दा हाइब्रेड स्टेट इसेम अच्छा बता ना XCF2, I3-, PCL5, SF4 यह आइसो लोबल है कि नहीं है यह चारो यह चारो आइसो लोबल है कि नहीं है कुश्चन आपके पास यह कैसे पता चला SP3D, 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 SP3D ठीक हो की बात बिल्कुल? चलो एक बात तो तुम्हारे दिमाग में पंबनेंटली एंटर करकी होएगी क्या? कि हाइब्रिड में जो पाटिसिपेशन और हाइब्रिजिशन के अंदर वो और्बिटल्स का है, इलेक्ट्रोन्स का नहीं है जितने मिक्स होएगे उतने बनेंगे और जैसे मिक्स होएगे वैसे बनेंगे अगर पाटिसिपेट करने वाला हाफ फिल्ड है तो बनने वाला भी हाफ फिल्ड, पाटिसिपेट करने वाला फॉल फिल्ड तो बनने वाला भी फॉल फिल्ड और ग्राउंड स्टेट वेलेंसी और मोलीक्यूल की वेलेंसी मैच कर जाए, तो नो नीड़ो प्रमोशन, अगर मैच नहीं करें तो नीड़ो प्रमोशन, अब मुझे बताओ, अमोनिया में प्रमोशन चाहिए कि नहीं, ऐसे कम से कम आपको 15 कुशन मिल जाएंगे सब जगाओं प नाइट्रोजन के आउट्रमस में तीन ये अनपर एलेक्टर नहीं चाहिए, वेलेंसी मतलब, तो नाइट्रोजन की वेलेंसी और यहां ग्राउंड स्टेट एलेक्टर मैच कर रहे हैं, तो यहां प्रमोशन नहीं चाहिए, वापे सुन लो, अगर किसी एलेमेंट की से लिखा हुआ, फोस्फोरस के आउट्रमस में कितने एलेक्टरोन से हैं, तीन, और वेलेंसी भी कितनी है, मोलिक्विल में, तीन, नो निडो प्रमोशन, अब आपको पीछे जोड़ूं, जहां-जहां सूपरोक्टेट है, वो प्रमोटेड है, जिरोन के 100% कमपाउंड प् कार्बन के 100% कमपाउंट प्रमोटेड है, कार्बन के. इस पूरे पेज को एक लाइन में बदल दू. All compounds in which the valency is expended, all are promoted. Sulfur 4, Sulfur with 6, Iodin with 3, Iodin with 5, Iodin with 7, Genone with 2, Genone with 4, Genone with 6, Genone with 8, जो भी होएगा, Axio 4, 8 valency है, तो सारे प्रमोटेड है. तो अगर मैं से पूस्ता, out of the 4, in which case the promotion is needed, तो आपने का, रुको बताते हैं, ground state valency of nitrogen 3, बोंड भी 3, चलो, no need. Ground state valency of phosphorus, और molecule की valency, match कर रहे हैं, no need of promotion. लो जी, कौन से d-orbital involved होएगे, इसके लिए तो दो स्मार्टों कोडिनेशन के, मिस्ट्री ओ लड़ी पढ़के आ रखे हो, बच्चे, एनस, एनपी, एनडी, these all have the less difference of energies, तो यह participate कर सकते हैं, N-1D, एनस, एनपी, याद करो, इसको आप बोलते थे, SP3D2 type, इसको आप बोलते थे, D2 SP3, और बार्मी क्लास में, अभी पेपर में आना है तुमारे, तो जहाँ energy difference काम हो, those will participate in the, those D will be participate in the hybridization, N-1D, N-1D, लेकिन अगर, N-1P और N-1 की, मिक्सिंग करवाएं, अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो, 3P, 3D, 4S, मैंने का, यह तो ठीक है, लेकिन 3P का 4S के साथ, Delta E, का जो difference है, वो large है, तो मैं SC mixing, recommend नहीं करता, सर, पेपर में कुश्चिंग कैसे आएगा, SC आएगा, 3S, 3P, 3D, will participate or not in the mixing, yes, 3D, 4S, 4P, yes, लेकिन आप से पूछे का, 3P, 3D, 4S, आपने का, ना, ना, बिल्कुल नहीं, 3P का 4S से energy difference जादा है, तो मैंने आप से बार-बार का, जहां energy difference nearly same हो, कम हो, large ना हो, those will participate in the hybridization, hybrid orbital को, balloon से दिखाते हैं, lobe shape, always sigma bond बनाता है, और जितना भी electron cloud है, वो अपने आपको maximum distance पे लेके जाएगा, याद करो, जो तुमारा SP है, वो 180 पे है, जो SP2 है 120 पे है, SP3 अभी बताया था दिर पहले, 109 पे है, यह देखो, SP 180 पे है, SP2 120 पे है, SP3 109 पे है, अब इसके पर जो game शुरू हो जाएगा, molecular orbital diagrams बनाना, methane का, ethane का, इन सब के molecular orbital diagram बनाना, इन steps को follow करो, और जो मन करें, ड्रो कर लो, सबसे पहले क्या करना, hybrid state निकालना, दो-दो तरीके बता दिये आपको, फिर promotion चेक करना, अभी बताया कैसे चेक करनी होती है, फिर mixing करवा देना, according to hybrid state, और finally का करवादो, overlapping, वारपिस बोल रहा हूँ, सबसे पहले hybrid state निकालो, फिर excitation चेक कर लो, फिर mixing करवादो, according to hybrid state, finally overlapping करा लो, methane शुरू कर रहे हैं, यह SP3 है, हाँ है, एक्साइटेशन चाहिए, मैंने गाता, 100% compounds में, carbon के 100% compounds में, promotion चाहिए, promotion कर लिया, तीसरा step के mixing, इन सब को mix कर लिया, mix करने के बाद, carbon के around, 109 degree पे arrange कर दिया, आपको बता हामनी, 109 degree angles इंदा methane, हामनी 109 degree angles इंदा methane, कितने, is it true, I think 6, सुन्नी रहे लगता आपने, पेट भर गया आपका लगता है, 1 का 2 के साथ, 1 का 3 के साथ, 1 का 4 के साथ, 2 का 3 के साथ, 2 का 4 के साथ, 3 का 4 के साथ, सारे एंगल कितने हैं, 109, यह को प्लेनर स्ट्चर थोड़ी हैं बच्चे, यह नोन प्लेनर है, यह वन ओट भी 109, यह भी एक सुन्नो है, यह वाला भी एक सुन्नो है, यह वाला भी 109, यह वाला भी 109, सारे इसमें 109 डिगरी के एंगल है एक दूसरे के साथ, because this structure is non-planar बोलो भई सबसे पहले hybrid state निकालो फिर excitation, फिर mixing, फिर overlapping और यह मिथेन में मैंने करके देख लिया अगर किसी को इधेन समझना हो तो यह हरकत सेम करेगा वो पहले इन दोनों की क्या निकालेगा hybrid state उसके बाद इनकी मर्जिंग हो जाएगी बस यह बच्चो को मैंने बताया था SP करेक्टर कितने कितने यह तो शहर तुम्हें पता ही होईगा इसमें जाने की नीड़ तुम्हें वैसे है नी अगर कोई SP हो तो 50-50 अगर SP2 हो SP2 हो तो 1-2-P तो क्या हो गया 1-3-2-3 अगर कोई SP हो तो वह हाफ-फ अगर SP2 हो तो 1-3-2-3 अगर SP3 हो तो 1-4-2 3-4 और SP3D हो तो 1-5-3-5 and 1-5-5 कुन सी होते हैं ? dx2-y2 dz2 और जब sp3-d3 तो degenerate वाले कुन सी होते हैं ? dxy, yz, xz बोलो भई अब मैं आपको 1 मिनट का टाइम दे रहाँ इथीन का बनना यहां आपको समझ में आ रहा है तो ठीक है नहीं तो मैं समझाऊंग। और जब अप जिमेट्रिकल आइसमेरिज्म करो गई फ्रोजन रोटेशन एरियल डिस्टेंस वहां बड़ा काम माई गई यह डबल बोन का फोर्मिशन इथीन का बनना समने में आगया बच्छे सबसे पहले एस्पीटो हाइबरिट उसके बाद यह प्रमोट हो गया कार्बन के 100% कमपाउंड प्रमोटेड है फिर मिक्सिंग हो गई जैसा हाइबरिटिशन में बताया गया है एक एस दो पी और जिसको मैंने ब्लैक पैंसे लिखा वह अन हाइबरिड है यह वाला और वो अन हाइबरिड वैसे की वैसे पड़ा हुआ है और वो साइडवाइज ओवरलैपिंग करके कौन सा बन बना लेगा पाई और इस वजह से इसमें फ्रोजन रोटेशन आ जाएंगे फ्रोजन रोटेशन समस्ति हो ना जिमेट्रिकला इसमरीजम जमेट्रिकला इसमरीजम चलो अब बी अफ्री के बारे में सीखो सबसे पहले सेंट्रल अटम का हाईबडिशन निकालो एसपी टू उसके बाद चेक करो इसकी ग्राउंड स्टेट की वलेंसी कितनी है एक जबकि मोलीक्यूल में कितनी है तीन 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 और वही कंडिशन की प्रमोशन चाहिए कि नहीं हाँ चाहिए प्रमोट कराने के पाथ इसके पास तीन अनपेड हो गए अब अकोडिण टू हाईबर सेडिन सब की मिक्सिंग करा दो जब यह तीनों मिक्स होएंगे तो एक बोरोन पे तीन ओर्बिटल स्पी टू स्पी टू स्पी टू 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 टूएंटी पे अरेंज हो जाएंगे यह 3 में backbonding होती है, बच्छे, backbonding, clear ना, तो अब सोचो, इसके पास ही empty orbital पड़ा हुआ है, इसके पास ही lone pair पड़े में है, तो यह back donation का concept आएगा P block में, अभी नहीं बीच में खचरा करेंगे, तब बताएंगे इसको, अभी फिलाल बता रहा हूँ, किस type की overlapping हो रही है, बी के SP2 से, बी के SP2 से 2P, बी के SP2 से 3P, बी के SP2 से 4P, बी के SP2 से 5P, बता सकते हैं सबसे धांसु वाला bond कुण सा बना, जबर्दर स्ट्रोंग, BF3 में, और वहाँ तो back bonding भी हो गई, उसका addition और हो जाएगा उसके अंदर न, इस सारे discussion हमने कर लिए हैं, तो यहाँ कोई फसने वाली बात है नहीं, अब यह इथाइन था, CO2, CS2, BCL, यह सारे SP, SP, SP हैं, तो अब तो तुम शार्पली उठा लोगे बातों को, तुम्हें पता है कारबन के 100% compound promoted है, ठीक है, तो 1S, 1P mix हो गए, यह दो unhybrid है, कारबन के आउटर मोस्ट में, 1S, 3P पड़े में, मुझे ओडर मिला है कि मैं SP हाइब्रिशन करवा हूँ, तो 1S, 1P mix होए, दो unhybrid रह गए, लिखे बताऊं इसको यह समझ गए, यह कारबन, यह 1S2, यह 2S1, यह 2P X1, 2P Y1, 2P Z1, just we want to make the ethyne, what type of hybrid state SPSP, 1S, 1P mix together, they will form SP, second carbon SP, ना इसके बाद, यह दो दोनों पे, क्या पड़े हुए, unhybrid, इस सेम PX का PX से, PY का PY से, पाई-पाई बोंड बन जाएगा, और यहां hydrogen क्या बना लेगा, सिगमा बोंड, और यह भी सिगमा बोंड बन गया, SPSP का, कहो तो वापिस समझा सकता हूं, सारा, बड़ी काम बढ़े आएंगे, बात में जाकर प्रशान बढ़ेते हैं, बच्चे, जब और अर्गनिक एमिस्ट्री स्टार्ट होती हैं, जी यो सी, वहां उनको समझी नहीं आ रहा हुता, करना क्या है, इसको चेक कर सकते हो, मैंने उन बच्चो को भी का था, एक मिनट लगा और इसको समझो, क्या ही सारा समझ में आ रहा है, बेफो का, बेसील टो का, बेच्टो का, बेरिलियम का आउटर मोस में 0 इलेक्ट्रोन है, बच्चे, अनपेर्ड, तो इसकी वेलंसी जीरो हो नीच है, ग्राउंड रहेएंट वेलंसी, इसलिए सारे एक्साइटेड स्टेट में बनाएगा बेरिलियम भी, बेरिलियम जब भ को लो जी कौन सा डी इन वोल ये भी परसेंटेज अव एस्पीडी ये कोशन भी आते हैं बच्चों को बता है कौन कौन सी कोशन आ सकते हैं जनली बच्चे पूसते हैं शेप जिमेट्री का आइसो लोबल का बॉन्ड एंगल का प्लियर ना फिर पीसी एल फाइव और एस एफ पाइफस इए एफ गैसेव और आएफ सेवन ये देखो बच्चे पीसील फाइब में एस पी तिरी डिफट्री ट्यू आएफ सेवन एस पी त्री डिफ्री प्रमोश्न चाहिए क्या ग्राउंड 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 के अनपेरड टीन दो और एक हैं पीसील फाइव के 3 है, वालेंसी 5 बनानी है, Sf6 में 2 है, वालेंसी 6 बनानी है, If7 में 1 है, वालेंसी 7 बनानी है, तो सभी में क्या चाहिए, प्रमोशन, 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 उसके बाद, जैसा हाइब्रिड स्टेट था, 1S, 1S, 3P, 1D, अब एक निया कुश्चन निकलाया, हाम हमनी D are empty, सुनो, SP3D, PCL5 में सीख रहा हूँ, तो 1S, 3S हो गया, 3P, यह अनपेड हो गए, एक्साइटेशन के बाद, 5D में से, आउटो 5D, 1D भरा हुआ है, तो हमनी D are empty, 4, यहां बच्चों को सिंपल सा ट्रिक बता दिया था, जब SP3D हो, तो एक के लावा जो बच गए, सारे के सारे empty है, जब SP3D2 हो, तो क्या लावा जितने बच गए, वो empty है, और जब SP3D3 हो, तीन पार्टिसिपेट कर रहे हैं, दो empty है, ऐसे कोशन में मिलेंगे आपको एक्जाम्स में, PCL5, SF6, IF7 बना ना आ गया बचे, कौन-कौन से D यूज हो रहे हैं, कितने D खाली पड़े में हैं, एक्साइटेक्शन चाहिए कि नी चाहिए, आइसो लोबल है कि नहीं है, इस सारी बातें आपको वहां कामा नहीं है, उसके बाद एक छोटा सा क्वेश्चन और बना, वो था, हामेनी 90 डिग्री एंगल्स इन द द ऐसे एफ सिक्स, बताएगा कोई, हामेनी 90 डिग्री एंगल्स इन द ऐसे एफ सिक्स, यह एसे एफ सिक्स बना वहाँ है बच्चे, अस्पी तरी डी डी टू, चार तो अपर सेड में मिलेंगे, चार डाउन सेड मिलेंगे और चार प्लेन में मिलेंगे, और इन द प्लेन, इसको समझना होता मैं इस पर बना सकता हूं बोड़ पे, 1290 degree angles are in the SF6 कुछ समझना चाहता है इसको पक्का how many 180 degree angles in the SF6 1 2 3 4 का है 4 कहां से दिखा बच्चे 1 2 3 फिर समझाऊ 1 2 3 तो कॉस्चन आएगा 90 degree angles are 12 180 degree angles are 3 ठीक है जी तो इसके कोई confusion आ रहा हो तो मेरे से immediately discussion हो सकता है लो जी इसके बाद शूरू हो जाएगा फिर आपका VACPRT ठीक है VACPRT समझे शेब समझते हैं चलमे तो एक दो लाइने पढ़ा कर कल हमारा target डाइपल मोमेंट का और VACPRT का फिर आप question पूछ ले ना जितने आपने की होएंगे ठीक है वैसे तो पहले दो दिन ही decide किये थे तीसरा दिन बाद में जोड़ दिया गया फिर मैं आपको पढ़ाता ही तीन चीजे उतने electron pair हो सकते हैं, दो टाइपके Electron pair 2 type के, bond pair, lone pair Bond pair समझते हो दो bonds के बीच में बना हुआ Lone pair समझते हो लाइन जिसने bond नहीं बनाया अभी तक अब सोचो जब electron pair होएंगे ।ो attraction तो हो नहीं सकता जब electron pair होएंगे tो attraction तो हो नहीं सकता क्या होगा बच्चे उनमें रिपल्शन इसलिए मैं इनका नाम क्या रखा हुआ है दिस इस थेरी अबाउर दा रिपल्शन्स ओफ एलेक्ट्रोन पेर्स विचारिन दा आउट्रमोर शेल फिर सुनोगे विए से प्याटी पढ़ कियो रहे हो बच्चा मिर से पका कि अब ही दर तो मिर को समझ में आ गया कि हाईब्रीट सेट स्पी 3 टेट्राइडल स्पी 2 प्लेनर स्पी लीनियर एसपी 3D ट्राइगनल बाइप्रमिडल स्पी 3D टू ओक्टाइडल स्पी 3D ट्री पैंटागनल बाइप्रमिडल लेकिन अगर मैं से कोई पुछेगा कि S4 स क्लास फ्री करेंगे भाई नीद में लगता है चलो ठीक है नेक्स मिलते हैं भी कल वेरी वेरी इंपोर्टेंट थीरी फिर आपको गैप भी मिल जाएगा टेस्ट तक ना आ इधिंक कल हुरी है पांच 6 7 8 तीन दिन का गैप मिलेगा